दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Mains Education यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूं कि आप लोगों की कक्षा दसवीं और बारहवीं की जो पूरक की परीक्षा है वो कब होगी। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा जारी ये अधिसूचना है दोस्तों। नोटिफिकेशन मध्य प्रदेश शासन द्वारा जारी किया गया है। कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं की जो पूरक परीक्षा की जो तिथि है उसके संबंध में। तो आइए देखते हैं, सारी जानकारी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, और एग्जैक्टली आपको इसी प्रकार से याद रख लेना है, या तो आप कॉपी में लिख लेना डेट, ठीक है, और क्या आपको किस प्रकार से आपकी परीक्षा देना है, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों। माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा कक्षा दसवीं और बारहवीं की पूरक परीक्षा तिथि की घोषित, ठीक है। अब देखिए पूरा एक एक मैं आपको पढ़कर बता देता हूं ताकि आपको सारा अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। कक्षा बारहवीं की पूरक परीक्षा 20 जून 2022 को आयोजित होगी। आपको याद रखना है 20 जून, ये तारीख लिख लेना दोस्तों। 20 जून आपकी बारहवीं की पूरक परीक्षा है वो आयोजित होगी। और इसके बाद में कक्षा दसवीं की पूरक परीक्षाएं 21 जून से 30 जून तक आयोजित होंगी। कक्षा दसवीं की 21 से लेकर के तो 30 जून तक आपकी परीक्षाएं चलेगी। पूरक की परीक्षा जिन भी स्टूडेंट्स के पूरक आई है उनकी बात मैं कर रहा हूँ। इसके बाद में अगला देखिए, हायर सेकेंडरी व्यावसायिक की पूरक परीक्षाएं 21 से 27 जून तक होंगी। मतलब कि जो व्यावसायिक विषय जिनके हैं उनके 21 से लेकर के तो 27 तक, मतलब आप लोगों की याद रखिए दोस्तों, 21 से लेके तो 27 तक हायर सेकेंडरी व्यावसायिक की पूरक परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। और इसके बाद में आपको एक बात और ध्यान रखना है, सारा कुछ मैं आपको बता रहा हूँ, एक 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 आप डिटेल याद रखिएगा। हायर सेकेंडरी परीक्षा में केवल एक विषय में अनुत्तीर्ण छात्रों को ही पूरक की पात्रता प्रदान की जाएगी। मतलब आप यहाँ पर एक बात ध्यान रखना कि हायर सेकेंडरी वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको एक विषय में पूरक की परीक्षा देने का मौका दिया जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट आप बात याद रखिए, हाई स्कूल परीक्षा में दो विषयों में अनुत्तीर्ण छात्रों को ही पूरक की पात्रता प्रदान की गई है। और जो हाई स्कूल वाले विद्यार्थी हैं दोस्तों, उनको दो विषय में, कितने, दो विषय में पूरक की परीक्षा वो दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में अगली बात याद रखिए, परीक्षा के आवेदन पत्र एमपी ऑनलाइन कियोस्क के माध्यम से 4 मई से हायर सेकेंडरी परीक्षा प्रारंभ होने के एक दिन पूर्व तक भरे जा सकेंगे। मतलब कि 4 मई से आप लोगों के जो परीक्षा फॉर्म है वो एमपी ऑनलाइन के माध्यम से भरे जा सकेंगे। पात्र विद्यार्थी प्रवेश पत्र 5 जून से ऑनलाइन प्राप्त कर सकेंगे। आपके जो प्रवेश पत्र है वो आपको 5 जून से ऑनलाइन मिल जाएंगे। तो ये आपकी पूरी जानकारी थी।
एक बार और मैं आपको बता दूं ताकि अच्छे से समझ में आ जाए, कक्षा बारहवीं की पूरक परीक्षा 20 तारीख से आयोजित होंगी। कक्षा दसवीं की जो पूरक परीक्षा है वो 21 से तो 30 तारीख तक चलेगी और हायर सेकेंडरी व्यवसायिक की पूरक परीक्षाएं 21 से 27 तक चलेंगी, मतलब जून याद रखना। और हायर सेकेंडरी में एक विषय की पूरक की परीक्षा दे सकेंगे और हाई स्कूल वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो दो विषय की पूरक परीक्षा दे सकेंगे। और एक बात और लास्ट वाली याद रखना आप कि परीक्षा के जो आवेदन पत्र है वो एम पी ऑनलाइन के माध्यम से चार मई से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। और पात्र विद्यार्थी पाँच जून तक ऑनलाइन प्राप्त कर सकते हैं प्रवेश पत्र। तो ये मध्य प्रदेश वाले विद्यार्थियों के लिए पूरी डिटेल में न्यूज़ थी दोस्तों, क्योंकि परीक्षा की जो तिथि है उसके संबंध में बहुत सारे बता रहे थे कि कब आयोजित होंगी, ठीक है, कमेंट करके। इसलिए मैंने आप लोगों के लिए ऑफिशियल जो वीडियो है ये बनाया है और ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ये जारी की गई अधिसूचना है। Thanks for watching, take care all of you.